प्रेमचंद बच्चों आपने प्रेमचंद का नाम जरूर सुना होगा हिंदी और उर्दु के महान लेखकों में से एक हैं प्रेमचंद प्रेमचंद का जन्म 31 जुलाई सन 1880 को बनारस शहर में हुआ इनका नाम धनपतराय श्रिवास्तर था परंतु इन्हें नवाबराय और मुण्शी प्रेमचंद के नाम से भी जाना जाता है प्रेमचंद को आधुनिक हिंदी कहानी का पितामह कहा जाता है प्रेमचंद सादा वह सरल जीवन जीते थे और हसोड प्रकृति के मालिक थे जहां उनके मन में मित्रों के लिए उदार भाव था वही गरीबों और पीडितों के लिए सहानुबूती भी थी उनके चर्चत उपन्यास हैं गोदान उनकी प्रमुख रचनाओं में से कुछ हैं उनकी सभी पुस्तकों के अंग्रेजी और उर्दू रुपांतर तो हुए ही हैं चीनी रूसी आदी अनेक विदेशी भाषाओं में उनकी कहानिया लोगप्रिय भी हुई हैं बहुत ही कम लोग जानते हैं कि हिंदी के महान लेखक अपनी रचनाओं की रूप रेखा पहले अंग्रेजी में लिखते थे और उसके बाद हिंदी या उर्दू में उसे विस्तार दिया करते थे